Good morning students and welcome to your EVS class. प्यारे बच्चों, जैसा कि आप सभी जानते हैं, पिछले क्लास में हम लोगों ने पढ़ा था living and non living things के कैरेक्टरिस्टिक्स, यानी आप लिविंग और नॉन लिविंग थिंग्स की पहचान कैसे करेंगे। आज की इस वीडियो में हम सभी जानेंगे नेचुरल थिंग्स के बारे में। किसके बारे में? उन चीज़ों के जो क्या है, natural. So starting with today's topic, natural things, यानी नेचुरल थिंग्स होती क्या हैं? Things that naturally exist in this world are called natural things, यानी वो चीज़ें जो इस दुनिया में खुद ब खुद नेचर की मदद से एग्जिस्ट करती हैं, उन्हें हम क्या कहेंगे? नेचुरल थिंग्स। उन्हें क्या कहेंगे? नेचुरल थिंग्स। जैसे इस फोटो में देखिए, ये सन, क्या सन को हमने या आपने किसी ने बनाया? नहीं, वो नेचर में पहले से ही एग्जिस्ट करता है। ऐसे ही ये जो पहाड़ आपको यहाँ पर इस फोटो में दिखाई दे रहे हैं, वो क्या है? वो भी नेचुरल, यानी इन्हें भी किसी इंसान ने, किसी जानवर ने नहीं बनाया, वो प्रकृति में पहले से ही है। ऐसे ही ये जो वाटर आपको यहाँ पर दिखाई दे रहा है, वो भी क्या है? नेचुरल थिंग्स। ऐसे ही जो हवा चलती है उसे भी हम क्या कहेंगे? नेचुरल थिंग्स। यानी वो सारी चीज़ें जो इस प्रकृति पर, जो इस वर्ल्ड में खुद ब खुद एग्जिस्ट करती हैं, जिन्हें किसी इंसान ने नहीं बनाया, उन्हें हम क्या कहेंगे? Natural things. See some example, कुछ और एग्जाम्पल देख लेते हैं। जैसे ये बच्चा, ये गाय, इसी तरीके से ये कबूतर आप देख सकते हैं, एंड ये मक्खी, देन अगेन ट्री, सनफ्लावर, साथ ही साथ sun, clouds, rain and then last moon. यानी ये सारी चीज़ें क्या हैं? ये नेचुरल थिंग्स के अंदर आती हैं। क्यों? क्योंकि इन्हें बनाने वाला कोई इंसान नहीं है, ये प्रकृति में पहले से ही मिलती हैं। तो आज हमने क्या सीखा? व्हाट आर नेचुरल थिंग्स, यानी नेचुरल थिंग्स क्या होती हैं? Things that occur naturally in this world are called natural things. So this is the end of the topic. See you in the next class. Till then, take care. Bye bye.